आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये बहुत बढ़िया स्कीम है गुरु, adopt an animal. Nandankanan zoological park. पहले nandankanan zoological park के बारे में जान लो, कहां पे है ये? भुवनेश्वर, उड़ीसा। भारत का one of the most beautiful zoo है उड़ीसा में। उड़ीसा में वैसे आपको काफी national park मिलेंगे, काफी तो नहीं लेकिन बहुत ही खूबसूरत है उड़ीसा। भारत की सबसे बड़ी झील Chilka lake, brackish water lake यहां पे ही तो आपको मिलेगी ना। उसके बाद उड़ीसा में शिमली पाई national park है। शिमली पाई जो कि मयूरभंज में लोकेटेड है, बहुत ही खूबसूरत है। 1000 varieties of plants and species आपको मिलेंगे। भिटारकनिका national park कटक में है। भिटारकनिका किस लिए है? Python, king cobra, rhesus monkey और सबसे रीसस मंकी और सबसे important olive ridley sea turtles. उसके बाद आपको तिकारपाड़ा हो गया और कौन कौन से, चिल्का वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया और सुनावेडा हो गया और मुझे नहीं याद, तो इतने सारे national park मिलेंगे आपको। लेकिन यहाँ का जो जू है ना, nandankanan zoological park garden, वो बहुत ही खूबसूरत है। nandankanan zoological garden की बात करें तो इसको 1960 में, 1960 में इसको स्टैब्लिश किया गया था और 1979 में इसको पब्लिक के लिए ओपन किया गया था और बहुत ही खूबसूरत है। नंदनकानन टाइगर रिजर्व भी है। इस जू में आपको टाइगर शेर मिलेंगे, व्हाइट टाइगर तो बहुत ही खूबसूरत होता है। 2000 में इसको अपग्रेड किया गया। तो ये बेसिकली nandankanan zoological park का ही एक इनिशिएटिव है, एनिमल को एडॉप्ट कर लो। वेबसाइट पे आप कैसे कर सकते हैं एडॉप्ट, फॉर्म कैसे भर सकते हैं, कितने रुपए में आप एनिमल्स को एडॉप्ट कर सकते हैं, हम इस लेक्चर में जानेंगे। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, StudyIQ का ऐप डाउनलोड करके आप इन कोर्सेज को अवेल कर सकते हैं। इंस्टा पे मैं आ गया हूं, रात 8 से 10 बजे तक मैं क्वेरीज आंसर करता हूं। देखो ये इनिशिएटिव क्यों लिया गया आप समझो, सब कोविड-19 की वजह से। zoological park जो है, जू जो है, वो बंद पड़े हुए हैं मार्च से, 6 महीने हो गए। 6 महीने बाद zoological park को खोला गया। अब दोस्तों जानवर हैं, उनको खाना देना है। ये पैसा कहां से आता है? जब आप जू विजिट करेंगे, एंट्री फीस होती है, अंदर म्यूजियम होता है, उसकी फी होती है। कहने का मतलब ये है पैसा अच्छा खासा जनरेट होता है zoological park से, सरकार भी देती है, और वहां से ही इन एनिमल्स को खाना खिलाया जाता है, इनकी ब्रीडिंग की जाती है और इनको रखा, इनकी देखभाल की जाती है। लेकिन अभी फूटी कौड़ी नहीं आ रही है, पैसा बिल्कुल है ही नहीं। तो ऐसे समय में इस तरीके की स्कीम बहुत लाभदायक होती है। देखिए हम सब जानवरों से प्यार करते हैं, ज्यादातर लोग जानवरों से, भैया ये एक तरीके का सोशल रिलेशनशिप है, सोसाइटी में भी आपको बहुत सारे जानवर मिल जाएंगे, गाय हैं, कुत्ते तो हम पालते ही हैं। तो जानवरों को एडॉप्ट करना बहुत बढ़िया। अब जानवर को एडॉप्ट करने का मतलब ये नहीं इस स्कीम के तहत कि आप इसको घर ले आएंगे। मुझे शेर पालने का बड़ा शौक था, मैं बचपन से ही, मेरा मतलब कि एक दिन में मुझे शेर पालना है। बहुत लोग बोलते थे बेटा शेर को पालोगे फिर पूरा खानदान तुम्हारा पेट के अंदर ही होगा, बट बहुत बढ़िया है। आप अगर आप यूट्यूब पे देखेंगे तो अगर आप इन वाइल्ड कैट्स को टेम कर सके तो कर ही लेते हैं, अगर आप इनके नेचर को समझ सके तो they are very good, बहुत पालतू होते हैं। बट ऐसा बहुत लोग नहीं करते हैं। तो adopt an animal का मतलब ये नहीं है कि आप जानवरों को घर ले आए, घर नहीं लाएंगे, जू में ही रखा जाएगा। इनकी वेबसाइट, अगर आप adopt an animal इनकी वेबसाइट के nandankanan zoological park की वेबसाइट पे जाएंगे तो उस पर साफ साफ लिखा हुआ है कि आप एनिमल्स को घर नहीं ला सकते। फिर क्या होगा, बस आपके नाम पे आप एडॉप्ट कर सकते हैं, पैसे दे सकते हैं, आपके नाम पे जू में इसकी इनकी देखभाल की जाएगी और आप मिल भी सकते हैं। अब शेर को आपने एडॉप्ट किया तो ऐसा नहीं कि पिंजरे के अंदर चले गए तो उसके बाद तो बाहर भी नहीं आ पाएंगे, तो ऐसा नहीं है। तो now you can adopt an animal at Nandankanan zoological park. इससे पहले हम आगे बढ़े, मेरा टेलीग्राम चैनल है, अभी 10,500 सब्सक्राइबर है, यही वाला चैनल ज्वाइन करिएगा, ये मेरा ऑफिशियल है। तो ये इनकी वेबसाइट है, ठीक है, ये adopt an animal Nandankanan की ये वेबसाइट है। और बेसिकली ये स्कीम इसीलिए चलाई गई है ताकि आप सपोर्ट दे सके, पैसे की भारी कमी है यहाँ पे और एनिमल्स की देखभाल तो हमको करनी ही है, तो आप एडॉप्ट कर सकते हैं। हालांकि इस स्कीम को 2009 से चली आ रही है, ऐसा नहीं कि ये नई स्कीम है, ये 2009 से चली आ रही है। अब दो इंपॉर्टेंट चीज यहां पे हो रही है। सबसे पहला बेनिफिट तो पब्लिक का डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट है, पब्लिक डायरेक्ट इन्वॉल्व हो रही है। दूसरी चीज ये है कि कुछ एंडेंजर्ड स्पीशीज है, पैसे से हम इनकी भी देखभाल कर सकते हैं। और कौन एडॉप्ट कर सकता है? Individuals, corporate bodies, NGOs, academic institutions, हर कोई एडॉप्ट कर सकता है। अब आप ये देख लीजिए, जब आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहां से इनकी वेबसाइट शुरू है, और जब आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो ये आएगा क्लिक। देखो ऐसा है, ये स्कीम 2008 से चली आ रही है, नई स्कीम नहीं है, ये बहुत पहले से चली आ रही है, लेकिन अभी जो है ऑनलाइन कर दिया है। अब ऑनलाइन कर दिया, पहले सब ऑफलाइन था, जब ऑनलाइन कर देते हैं तो चीजें आसान हो जाती है, घर बैठे बैठे आप एडॉप्ट कर लो। तो आप देख सकते हैं, अगर ऑफलाइन आपको करना है तो आप बैंक डिटेल्स दीजिए, यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया में बैंक अकाउंट है, उसके बाद फिर भुवनेश्वर ब्रांच में ही होगा डेफिनेटली, IFSC code दिया हुआ है और अकाउंट नंबर। लेकिन ऑनलाइन आप यहाँ पे, अरे यार ये थोड़ा सा ये मैंने स्ट्रेच कर दिया है, बट यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे डाउनलोड एडॉप्शन फॉर्म, यहां से आप ऑनलाइन भी इसको अवेल कर सकते हैं। फिर उसके बाद अभी तक कौन कौन से जानवर को एडॉप्ट किया गया, टोटल 155 है, लिस्ट में 155 जानवर हैं, मैं आपको दिखाता हूं अभी आगे दिखाऊंगा। तो आप एडॉप्ट कर सकते हैं देख के लिस्ट को।
ठीक है। और adopt an animal online, online facility भी, ऑफलाइन भी आप देख सकते हैं, एडॉप्शन फॉर्म ऑफलाइन भी आप जनरेट कर सकते हैं और ऑनलाइन कर दीजिए, सीधे इस लिंक पे क्लिक करिए, सब कुछ आपको क्लियर हो जाएगा। छोटा सा फॉर्म है, भर दीजिए, पैसे पे कर दीजिए, हो गया एडॉप्ट। आप शेर को भी एडॉप्ट कर सकते हैं। फिर उसके बाद आप बोलिए क्या मैंने तो शेर को एडॉप्ट किया है, शेर मेरा पालतू है। तो जैसा कि मैंने बताया कि 200 दिनों तक, 6 महीने तक ये जू क्लोज रहा। अभी तक 112 लोगों ने इस प्रोग्राम को ज्वाइन किया है और इसको और ज्यादा फ्लेक्सिबल बना दिया गया ऑनलाइन करके। नंदनकानन जो है हर साल 15 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट करता है, लेकिन अभी फूटी कौड़ी नहीं आई, एक रुपए भी ये नहीं कमा पाए क्योंकि कोविड-19 रिस्ट्रिक्शन थी। 4 अक्टूबर को जू को खोला गया, अब इस प्रोग्राम को चलाया गया है और अभी तक 21 लाख रुपए ऑलरेडी आ चुके हैं 112 लोगों ने, और इनकी लिस्ट भी दी गई है। आपका नाम जब आप अडॉप्ट करेंगे तो आपका नाम भी वेबसाइट पे होगा, आप देखिएगा यहां पे आप जाइएगा, जब आप क्लिक करेंगे लिस्ट ऑफ एडॉप्टेड एनिमल्स तो इसमें आपका नाम भी होगा। तो ऐसा है, 2008 में इसको लॉन्च किया गया था, लेकिन 2019 में इसको ऑनलाइन किया गया। अब ऐसे बहुत सारे इनिशिएटिव लिए गए हैं और मैं तो यही बोलूंगा कि भाई हर जू यही कर दे, ऑनलाइन कर दो। जब ऑनलाइन किया अक्टूबर में, बहुत लोगों ने अडॉप्ट करना शुरू कर दिया और अभी तो ये चल रहा है। अब मैं ये लेक्चर भी ले रहा हूं, हो सकता है आप भी अडॉप्ट कर लें, क्या बात है। प्रोसेस फ्लेक्सिबल कर दिया। यहां पे डायरेक्टर और एडिशनल PCCF Shashi Paul का कहना है कि हमने इस प्रोसेस को बहुत ज्यादा फ्लेक्सिबल कर दिया और हमने बहुत कम पैसा रखा है। ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा पैसा है। आपको लग रहा होगा कि यार एनिमल को अडॉप्ट करेंगे यार बहुत महंगा, बहुत सस्ता है यार। 500 रुपए में आप एक चिड़िया को, बर्ड स्पीशीज को 500 रुपए में अडॉप्ट कर सकते हैं। तो बहुत कम पैसा है, कोई ज्यादा पैसा नहीं है। और इसमें स्कीम है 6 महीने, 1 महीने और पूरे साल के लिए, ऐसे स्कीम भी है। इंडिविजुअल्स और ऑर्गेनाइजेशंस दोनों ही अडॉप्ट कर सकते हैं। ऑनलाइन सिस्टम है, अभी तक 90% जो एडॉप्शंस हैं that has been done online. तो आप देख ही सकते हैं जब आप ऑनलाइन कर देते हो कमाल हो जाता है। जू में अभी 3700 जानवर है, बर्ड्स हैं, रेप्टाइल्स हैं, 158 प्रजातियों के 3700 जानवर हैं and they all are open for adoption. क्या बात है। अब हम पैसे की बात कर लेते हैं। सबसे महंगा क्या है? अगर आप हाथी को एडॉप्ट करते हैं, सबसे प्यारा जानवर, सबसे इंटेलिजेंट जानवर, हाथियों की मेमोरी इतनी स्ट्रांग होती है। एक बार क्या हुआ था कि दो हाथी सर्कस में परफॉर्म कर रहे थे, और उसके बाद एक बार वो परफॉर्म किया, फिर उनको अलग अलग कर दिया गया। वो 13-14 साल बाद दोबारा मिले, उन दोनों ने अपने आप को पहचान लिया, दोनों ने, सॉरी एक दूसरे को पहचान लिया, अपने आप को बोल रहा है, अपने आप को तो हर कोई पहचानेगा यार, स्लिप ऑफ टंग हो गया, एक दूसरे को पहचान लिया। इतनी स्ट्रांग होती है एलिफेंट, 10 से 12 साल तक याद रखता है। और एलिफेंट इकलौता ऐसा जानवर है जो इमोशनल होता है, आपको पता है। एलिफेंट्स को डिस्ट्रेस होता है, ये डिप्रेशन में जाते हैं। फैक्ट्स पढ़िएगा एलिफेंट के, आप चौंक जाएंगे। स्विमर्स होते हैं, कमाल के स्विमर होते हैं ये, 48 किलोमीटर तक 6 घंटे तक पानी के अंदर स्विम कर सकते हैं। इनकी ट्रंक जो होती है ना, इनकी सूंड, वो लगातार बढ़ती रहती है। और सबसे बड़ी बात, अगर आप दुखी है ना तो एलिफेंट आपको कंसोल करेगा, बोलेगा बेटा परेशान, मुंह से तो नहीं बोलेगा लेकिन अपने इमोशंस दिखाएगा। तो एलिफेंट परेशानियों को समझते हैं, they are very very intelligent. और हमारे यहां तो एलिफेंट को भगवान गणेश, भगवान का दर्जा दिया गया है नेचर को, कितनी बड़ी बात। तो एलिफेंट की कॉस्ट, क्योंकि एलिफेंट को कहते हैं ना भैया हाथी पालने के बराबर है, तो बहुत खर्चा आता है, तो साल का आपको 2.5 लाख रुपए देना पड़ेगा अगर आप एलिफेंट को अडॉप्ट करते हैं। टाइगर को अडॉप्ट करेंगे, अफ्रीकन लॉयन जो सबसे ज्यादा डिमांड में होते हैं, उसके लिए आपको 1.5 लाख रुपए देना पड़ेगा। किसने किसने अभी तक अडॉप्ट किया? पीएसयू, यहां पे पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स ने भी अडॉप्ट किए हैं। उड़ीसा माइनिंग कॉर्पोरेशन ने 17 जानवर को अडॉप्ट किया है जिनकी कॉस्ट 16 लाख, जिसमें 2 हाथी हैं और एक मेलानिस्टिक टाइगर है। ठीक है, मेलेनिन होता है ना ये, इनका कलर चेंज हो जाता है। मैं बात करूंगा इस पर, इसका भी मैं लेक्चर लेने वाला हूं। तो ये जो सपोर्ट है ये लगातार ग्रो ही करता जा रहा है। जैसे JSW MGM steels ने, इन्होंने भी इंटरेस्ट दिखाया है, कुछ एनजीओज भी आगे आए हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस आगे आए हैं और इंडिविजुअल्स तो हैं ही हैं। ये जो नंदनकानन का इनिशिएटिव है, इसने इंदिरा गांधी zoological park और अलीपुर पार्क को भी इंस्पायर कर दिया। मैं तो बोल रहा हूं भाई पूरे देश में ऐसी स्कीम चला दो, मजा आ जाए। अब आप ये देख लीजिए, ये है स्कीम, ये जानवरों के नाम दिए गए हैं और ये है 1 साल 365 दिन। ये है अगर आप 6 महीने के लिए अडॉप्ट करना चाहते हैं, ये अगर आप 3 दिन के लिए अडॉप्ट करना चाहते, 3 महीने के लिए अडॉप्ट करना चाहते हैं, और ये 1 मंथ के लिए, यानी कि स्कीम 4 में डिवाइड है, 1 महीने के लिए, 3 महीने के लिए, 6 महीने के लिए और 1 साल के लिए। अब ये पैसे दिए गए हैं। अगर जैसे मान लीजिए कि हम पी फाउल की बात करते हैं, इंडियन पी फाउल, चलो वल्चर की बात करते हैं, वल्चर जो कि एंडेंजर्ड है, वल्चर की बात करते हैं, तो 1 साल के लिए 10,000 रुपए है, 6 महीने के लिए 5,000 रुपए है, 3 महीने के लिए 2,500 और 1 महीने के लिए 1,000, तो बहुत कम है। ये देखिए आप, ये मैंने जानबूझ के लगाया क्योंकि आपको ढेर सारे टाइगर मिलेंगे। ये बंगाल टाइगर, व्हाइट टाइगर की बात करते हैं, बाप रे 1 लाख रुपए एक साल के लिए, 6 महीने के लिए 50,000, 3 महीने के लिए 25,000 और 1 महीने के लिए 8,500। सबसे महंगा हाथी है। तो ऐसी 155 जानवर हैं, ठीक है, 155 स्पीशीज हैं जिनको आप अडॉप्ट कर सकते हैं, और इन सबको मिला दें तो 3700 जानवर हैं। ये लेक्चर था दोस्तों, I hope बड़ा इंटरेस्टिंग लगा होगा आपको। तो जो भी इंटरेस्टेड है बिल्कुल अडॉप्ट करो। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.